Good morning guys, welcome to Vidya 24। So guys, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे chapter -3, ठीक है, class12 chapter -3 biology का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, और ये है पार्ट 2, ठीक है, पार्ट 2। इसकी पिछली वीडियो यानी कि पार्ट 1 में हम लोग 1 से लेकर के 20 तक के क्वेश्चंस को डिस्कस कर, कर लिए थे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 पार्ट 2 का क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 क्या है? तो प्रोस्टाग्लैंडिन है। प्रोस्टाग्लैंडिन क्या होता है? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड या असंतृप्त, ये तीनों जो है वो न्यूट्रिएंट्स है, ठीक है ना, कहीं ना कहीं न्यूट्रिएंट्स है। प्रोटीन जो है वो भी एनर्जी का एक स्रोत है, कार्बोहाइड्रेट और ये लिपिड, ये एनर्जी का, ये तीनों का तीनों जो है वो बड़ा स्रोत है, ठीक है। प्रोटीन जो है वो सेलों का मरम्मत करने का काम करता है, कार्बोहाइड्रेट और लिपिड जो है वो एनर्जी देने का काम करता है बहुत ही ज़्यादा। एक होता असंतृप्त यानी कि एक दूसरे से ना घुलने वाले, और वही क्या है? प्रोस्टाग्लैंडिन। प्रोस्टाग्लैंडिन क्या है? असंतृप्त, ठीक है, असंतृप्त यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। आप लोग को क्या करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करते रहना है कौन इसका राइट आंसर होगा, नंबर और देन ऑप्शन, ठीक है, नंबर और ऑप्शन जो है कमेंट करते रहना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन में ट्वेंटी टू, सॉरी क्वेश्चन में ट्वेंटी टू क्या बोल रहा है? तो क्वेश्चन में 22 है, सेमिनल वेसल्स जो है कि स्रावन द्वारा फ्रुक्टोज की उपस्थिति में जो फॉरेंसिक जांच में प्रदर्शित होती है, ठीक है, फॉरेंसिक जांच में फ्रुक्टोज की उपस्थिति किससे, मतलब कि सेमिनल वेसल्स के स्रावन द्वारा फ्रुक्टोज की उपस्थिति जो होता है वो फॉरेंसिक जांच में प्रदर्शित होती है किसके द्वारा? तो सिफिलिस, एड्स, बलात्कार और एक ये है क्या, हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस है ना, किसमें, किसमें ये फ्रुक्टोज की उपस्थिति फॉरेंसिक जांच में प्रदर्शित किया जाता है, है ना, किस कंडीशन में। चलिए तो इसका राइट आंसर होना चाहिए क्या, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, बलात्कार के कंडीशन में, ठीक है, बलात्कार कंडीशन में फॉरेंसिक जांच में फ्रुक्टोज की उपस्थिति को क्या करता है, जांच करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन नंबर 23, क्वेश्चन नंबर 23, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 क्या है, शुक्राणु जनन किसके द्वारा भूमिभूत होता है, ठीक है ना, भूमिभूत सॉरी अभिभूत होता है। शुक्राणु जनन जो है किसके द्वारा अभिभूत होता है? तो F S H, M S H या ए सी टी एच या फिर एच सी जी के कारण, ठीक है। चलिए आप लोग को कमेंट करना है कि ये जो शुक्राणु जनन है जो कि फीमेल टेस्टिस से स्रावित होती है शुक्राणु जनन। शुक्राणु का निर्माण करने का जो प्रोसेस होता है उसी को शुक्राणु जनन कहते हैं, ठीक है ना। किसके द्वारा अभिभूत होती है? F S H, M S H, A C T H या फिर एच सी जी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए एफ एस एच, ठीक है, एफ एस एच। चलिए एफ एस एच का फुल फॉर्म आप लोगों को क्या करना है, कमेंट करना है, ठीक है ना। एफ एस एच का फुल फॉर्म क्या होता है और ये सब क्या है, सब का सब हार्मोन्स है, ठीक है ना, जो कि मेल और फीमेल क्या बॉडी में स्रावित होती है, ठीक है। Question number twenty four, question number twenty four देख लेते हैं कि शुक्राणु जनन द्वारा एक प्राथमिक शुक्राणु कोशिका से कितने शुक्राणु बनते हैं? प्राथमिक शुक्राणु कोशिका से कितने शुक्राणु बनते हैं, ठीक है ना, एक, चार, सोलह या फिर बत्तीस, ठीक है। कमेंट करना है एक, चार, सोलह या बत्तीस। प्राथमिक शुक्राणु कोशिका से कितने शुक्राणु बनते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए option number B, option number B यानी कि चार, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यानी कि चार शुक्राणु बनते हैं, ठीक है। प्राथमिक शुक्राणु से कितने शुक्राणु बनते हैं, तो चार शुक्राणु बनते हैं। Next question, question number twenty five, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव क्या बोल रहा है कि अंडा के कोशिका द्रव में क्या नहीं होता है? अंडा के कोशिका द्रव में क्या नहीं होता है और क्या ना कहा का, सॉरी ये तो क्वेश्चन गलत है यहाँ पर, है ना, बट यहाँ पे क्वेश्चन है अंडा के कोशिका द्रव में क्या नहीं होता है। राइबोसोम नहीं होता है, माइटोकॉन्ड्रिया कलम नहीं होता है, गोल्जी काय या सेंट्रोसोम, ठीक है ना। राइबोसोम, इससे इस सब के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो अंडा कोशिका जो होता है वो फीमेल आ, अंडा निर्माण करने का कोशिका को बोला जाता है, ठीक है ना। कोशिका के अंदर द्रव को बोला जाता है कोशिका द्रव। अंडा के अंदर फीमेल जो अंडा होता है, जो ओवेरी होता है, उसके अंदर जो लिक्विड पार्ट होता है ऑयली लाइक, उसको बोला जाता है अंडा की कोशिका द्रव। और इसमें क्या नहीं पाया जाता है, ठीक है, राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी निकाय, गोल्जी काय भी बोला जाता है इसको, या फिर सेंट्रोसोम। राइबोसोम के बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो राइबोसोम जो होता है वो एक प्रोटीन फैक्ट्री होता है। माइटोकॉन्ड्रिया, तो माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell यानी कि बिजली घर बोला जाता है कोशिका का, ठीक है ना। गोल्जी काय जो होता है वो लैक्टिक एसिड को कोशिका से बाहर करने का काम करता है पैकिंग करके, है ना, यानी कि लैक्टिक एसिड को पैकिंग करने का काम करता है गोल्जी काय। और सेंट्रोसोम का काम भी इसी तरह से अलग होता है, ठीक है, सेंट्रोसोम का काम।
तो इसका राइट आंसर क्या है, ठीक है ना, किसमें क्या नहीं पाया जाता है अंडा के कोशिका द्रव में, ठीक है। तो नॉर्मल सा बात कर लेते हैं, सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता है अंडा के कोशिका में, कोशिका द्रव में राइबोसोम पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी पाया जाता है और गोल्जी काय भी पाया जाता है, बट सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता है, ठीक है। बट आप लोग को क्या करना है, सेंट्रोसोम आप लोग को बताना है कि सेंट्रोसोम कहाँ पे पाया जाता है। एक्चुअल में ये मेल पार्ट है, मेल पार्ट का एक अंगक है या फीमेल पार्ट का एक अंगक है, ये आप लोग को बताना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। Question number twenty six, question number twenty six क्या बोल रहा है, तो अस्पर सॉरी अस्पर्मेटाइड्स के का रूपांतरित जो है स्पर्मेटोजोआ में किस विधि द्वारा होता है। स्पर्मेटोद्वारा स्पर्मे जो है स्पर्मेटाइड से स्पर्मेटोजोआ में जो रूपांतरित होती है वो किस विधि द्वारा होती है, ठीक है। स्पर्मिएशन के जरिए या फिर स्पर्मेटोजेनेसिस के जरिए, स्पर्मियोजेनेसिस के जरिए या फिर स्पर्मेटोसिस के जरिए, ठीक है। क्या किसमें रूपांतरित होना, स्पर्मेटिड से स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोजोआ में जो रूपांतरित होती है वो किस विधि के जरिए होती है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, स्पर्मियोजेनेसिस, ठीक है, स्पर्मियोजेनेसिस। चलिए इस क्वेश्चन का right answer option number C हो जाएगा, स्पर्मियोजेनेसिस। क्वेश्चन नंबर 27 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 क्या है, तो प्रोस्टेट कैंसर जो होता है के लिए प्रयुक्त प्रतीक एंजाइम, ठीक है ना, क्लिनिक जांच के लिए कौन सा होता है। क्लिनिक जांच के लिए प्रोस्टेट जो कैंसर को प्रूव करने के लिए कौन सा एंजाइम क्लिनिक जो है वो उपयोग करता है। एमाइलेज का उपयोग करता है, क्षारीय फास सॉरी फास्फेटेज का आ, उन लोग यूज करता है, या फिर वाई जी टी फेज का, या फिर अम्लीय फास्फेटेज का, ठीक है। इसमें से कौन सा ऐसा एंजाइम जिसका यूज करता है प्रोस्टेट कैंसर के लिए, ठीक है, प्रोस्टेट कैंसर के लिए उन लोग यूज करता है, इनमें से कौन सा एंजाइम। तो इसका राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, कौन सा है, तो क्षारीय फास्फेटेज, क्षारीय फास्फेटेज एंजाइम जो कि क्लिनिक जो है वो प्रोस्टेट कैंसर के लिए प्रयुक्त करता है, ठीक है। ये क्या है, एक प्रकार का एंजाइम है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Question number twenty eight, question number twenty eight क्या बोल रहा है, तो बोल रहा है, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, पार्टू ये पार्टूरेशन, ये पाश्चुरेशन के लिए संकेत जो है मतलब सिग्नल कहाँ से शुरू होता है, पाश्चुरेशन का, ठीक है। पाश्चुरेशन के लिए जो सिग्नल होता है कहाँ से शुरू होता है, तो प्लासेंटा से, प्लासेंटा अपरा भी बोला जाता है, या फिर प्लासेंटा तथा पूर्ण विकसित गर्भास्थ शिशु से, या फिर माता के पिट्यूटरी से स्रावित जो ऑक्सीटोसिन द्वारा, ऑक्सीटोसिन भी एक प्रकार का हार्मोन है, या फिर पूर्ण विकसित ये गर्भस्थ शिशु द्वारा, ठीक है ना, पूर्ण विकसित गर्भस्थ शिशु द्वारा। तो इसका राइट आंसर होना चाहिए क्या, तो प्लासेंटा तथा पूर्ण विकसित गर्भस्थ शिशु से सिग्नल होता है पार्चुरेशन का, ठीक है, पार्चुरेशन का कि अब जो है गर्भाशय का जो अवधि है वो पूरा होने वाला है, ठीक है, ये पार्चुरेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन क्या है, तो गर्भावस्था के किस महीने में गर्भस्थ शिशु गतिशील होता है, ठीक है, और उसका सर में, सिर में जो है वो बाल भी उग जाते हैं, ठीक है, सिर में बाल भी उग जाते हैं और शिशु जो होता है गतिशील भी होता है, ठीक है, गतिशील भी करने लगता है। चौथे महीना में, पाँचवा, छठा या तीसरा में, ठीक है, इनमें से कौन इसका राइट आंसर होगा, इनमें से कौन इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, सिर में बाल आना वो जो होता है पाँचवें महीने में होता है, ठीक है ना, तो पाँचवें महीने यानी कि बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसी महीना से शिशु जो होता है वो गतिशील करना, मोमेंट करना स्टार्ट करता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, question number thirty. Question number thirty क्या है, तो अंडाशय, अंडाशय के नज़दीक, अंडाशय के नज़दीक का जो फैलोपियन ट्यूब का भाग है, अंडाशय के नज़दीक का फैलोपियन ट्यूब का भाग कौन सा है, तो इस्थमस या फिर एफ डी बुल, ये बुल्मा, ठीक है, एफ डी बुल्मा, ग्रीवा या फिर एम्पुला, ठीक है ना, एम्पुला। तो एक्चुअल में गर्भ अंडाशय यहाँ बताया जा रहा है, अंडाशय में एम्पुला को तो कोई बात ही नहीं होता है, ठीक है ना। एम्पुला किसमें पाया जाता है, तो एक्चुअल में एम्पुला जो होता है वो ये दुग्ध में पाया जाता है एक्चुअल में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होना चाहिए इस्थमस, ठीक है ना, इस्थमस, इस्थमस इसका राइट आंसर होगा, जो कि अंडाशय के नज़दीक फैलोपियन ट्यूब का भाग है इस्थमस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सॉरी थर्टी वन, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या बोल रहा है, तो किस मादा में ब्लास्टोसाइट के लिए सही है, किसी मादा में ब्लास्टोसाइट के लिए सही है, तो ये कथन इनमें से कौन सा जो है वो सही है। यह जो है इम्प्लांटेशन से सही प्लासेंटा बनता है, इम्प्लांटेशन से सही प्लासेंटा बनता है, या फिर अंडोत्सर्ज, अंडोत्सर्जन के तीन दिन बाद इम्प्लांटेड होता है, या फिर इम्प्लांटेशन के बाद गर्भाशय की दीवार से पोषक पदार्थ लेता है, या फिर इम्प्लांटेशन, इम्प्लांटेशन के साथ जो है ये ट्रोफोब्लास्ट कोशिका द्वारा इम्प्लांटेड होता है, ठीक है। तो ये तीनों, ये चारों ऑप्शन में से ये ब्लास्टोसाइट का राइट आंसर कौन सा है, ठीक है, ब्लास्टोसाइट का किसी मादा में ब्लास्टोसाइट के लिए सही कौन सा है, आप लोग को कमेंट करना है।
थर्टी वन का राइट आंसर कमेंट करना है। थर्टी वन का जो राइट आंसर होना चाहिए वो ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इम्प्लांटेशन, इम्प्लांटेशन के साथ जो ये ट्रोपोब्लास्ट, ट्रोपोब्लास्ट है कोशिका द्वारा इम्प्लांटेड होता है, ठीक है ना। ट्रोपोब्लास्ट कोशिका द्वारा इम्प्लांटेड होता है, ठीक है ना, इम्प्लांट, इम्प्लांटेशन के साथ, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। चलिए next question, question number thirty two. Question number thirty two क्या बोल रहा है कि किसी स्रावन में ये फ्रक्टोज, कैल्शियम एवं एंजाइम्स सबसे अधिक पाया जाता है, ठीक है। नर सहायक ग्रंथि में, यकृत में, अग्नाशय में या फिर लार में। किसी स्रावन में फ्रक्टोज, कैल्शियम या फिर एंजाइम्स सबसे अधिक पाया जाता है। क्या चीज़, क्या चीज़, कौन कौन सा? फ्रुक्टोज, कैल्शियम या फिर एंजाइम, ठीक है ना, सबसे अधिक पाया जाता है किसी स्रावन में। तो कौन से स्रावन में पाया जाता है? नर सहायक ग्रंथि, यकृत में, अग्नाशय या फिर लार ग्रंथि में। लार ग्रंथि में तो टाइलिन नाम का एंजाइम पाया जाता है, अग्नाशय में अग्नाशयिक रस यानी कि पैंक्रिएटिक, और हमारे यकृत में तो बाइल जूस, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर आप लोग को क्या करना है, राइट आंसर चूज करना है। इसका राइट आंसर तो एक ही बचता है ना, नर सहायक ग्रंथि। नर सहायक ग्रंथि में ही ये तीनों जो होता है वो बहुत अधिक अमाउंट में स्रावित होती है, ठीक है। चलिए next question, question number thirty three. Question number thirty three देख लेते हैं कि नर युग्मक तथा मादा युग्मक के संयोजन से क्या बनता है? अंडाणु बनता है, शुक्राणु, वीर्य या युग्मनज, ठीक है। अंडाणु तो फीमेल पार्ट है, शुक्राणु तो मेल पार्ट है, वीर्य भी मेल पार्ट है, लेकिन युग्मनज जो होता है ये इन दोनों के फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए जाइगोट यानी कि युग्मनज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number thirty four. Question number thirty four क्या बोल रहा है? तो निम्नलिखित में कोई एक पुरुष में पाया जाता है। तो इनमें से कौन जो है पुरुष का एक भाग है यानी कि पुरुष में पाया जाता है? गर्भाशय, भग या फिर लेबिया मेजोरा या कॉपर, ठीक है ना। गर्भाशय, गर्भाशय तो नहीं हो सकता है, इन तीनों में से कोई एक होगा, भग होगा, लेबिया मेजोरा या फिर कॉपर। आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि इन तीनों में से कोई एक राइट आंसर होना चाहिए, ठीक है, जो कि पुरुष का एक भाग है, पुरुष में पाया जाता है। कौन सा होगा, कौन सा इसका राइट आंसर होगा, उसको कमेंट करना है, ठीक है, आप लोग को इसको कमेंट करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर भी नहीं लिखे हैं, ठीक है, इसीलिए ताकि कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देख लेते हैं। थर्टी फाइव में क्या है कि नर हार्मोन में उपस्थित कहाँ होता है? नर हार्मोन की उत्पत्ति, सॉरी, नर हार्मोन की उत्पत्ति कहाँ से होती है? अंडाशय से होता है, वृषण से, यकृत या आमाशय। ये तो नॉर्मल सा क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड नहीं है, क्योंकि अगर देखा जाए अंडाशय ये तो फीमेल पार्ट है, यकृत और आमाशय ये तो अंग है, यहाँ से कोई हार्मोन नहीं निकलेगा, यहाँ से एंजाइम से निकलेगा, ठीक है ना। एक यकृत, यकृत से ही, यकृत से भी नहीं, बट एक वृषण जो है वो सेक्स ऑर्गेन है और यहाँ से जो है नर हार्मोन निकलता है, ठीक है। और इस प्रोसेस को स्पर्मेटोजेनेसिस कहा जाता है, जहाँ से स्पर्म यानी कि शुक्राणु का निर्माण होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, question number thirty six. Question number thirty six क्या है? तो स्तनधारियों में वृषण वृषकोशों में उतरते हैं, वृषण वृषकोशों में उतरते हैं, कहाँ पर? स्तनधारियों में यानी कि मैमल्स में, ठीक है। किनके लिए? शुक्राणुजनन के लिए, निषेचन के लिए, या फिर जनन अंगों के विकास के लिए, या फिर विसरल अंगों के विकास के लिए, ठीक है। चारों में से कोई एक जो होगा राइट आंसर होगा, ठीक है। आप लोग को कमेंट करना है कि इन चारों में से कौन जो होगा राइट आंसर होगा, ठीक है। स्तनधारियों में वृषण वृषकोशों में उतरते हैं किन के लिए, ठीक है। इसका राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, यानी कि शुक्राणु जनन के लिए, क्योंकि यहाँ पे वृषण और वृषण कोश, वृषण और वृषण कोश का एक मुख्य काम है शुक्राणुओं का निर्माण करना, और उसी प्रोसेस को तो बोला जाता है शुक्राणु जनन, ठीक है। चलिए यहाँ पे निषेचन होता है मेल और फीमेल गैमेट से, ठीक है। और ये तो अलग बात है, ये जो है नर अंगों के विकास के लिए, और देखा जाए इधर तो विसरल अंगों के विकास के लिए, ये तो इसका आंसर ही नहीं हो सकता है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर जो होगा शुक्राणु जनन के लिए इसका राइट आंसर होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वृषण जो होता है वो मेल पार्ट है, उसी से पता चल सकता है इसका राइट आंसर क्या होगा। शुक्राणु जनन इसका सही आंसर होगा, option number A. Question number thirty seven क्या बोल रहा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन? तो शुक्राणु अंडे के घेरे को घोलने के लिए एक एंजाइम्स युक्त पदार्थ उत्पन्न करता है, वो क्या है, ठीक है। फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं कि शुक्राणु जो है, शुक्राणु अंडे के घेरे, घेरे को घोलने के लिए, ठीक है, मतलब कि शुक्राणु का जो घेरा होता है, ये जो पोर्शन होता है, इसको फ्यूज करके ओवम में घुलाने के लिए कौन सा एंजाइम जो होता है वो उत्पन्न करता है, ठीक है ना। हाइलूरोनिक अम्ल, हाइलूरोनिक अम्ल या फिर हाइलूरोनिडेज या फिर एंड्रोगेम, एंड्रोगेमोन या फिर डाई डाइएस्ट्रेज डाइएस्ट्रेज ठीक है, इसका राइट आंसर होना चाहिए option number B, option number B. Option number B में क्या है? तो हाइलूरोनिडेज, ठीक है, हाइलूरोनिडेज नाम का जो एंजाइम है वो शुक्राणु अंडे के घेरे को घोलने के लिए प्रयुक्त होता है। ठीक है, शुक्राणु अंडे के घेरे को घोलने के लिए प्रयुक्त होता है कौन? तो hyaluronidase. Next question, question number thirty eight, question number thirty eight क्या है? तो एंड्रम किसकी गुहा है? एंड्रम अंडाशय की या फिर ग्रेफियन पुटिका का, ग्राफियन पुटिका का, ब्लास्टुला का या फिर गैस्ट्रुला। ठीक है, इसका राइट आंसर होना चाहिए option number B, option number B यानी कि ग्राफियन पुटिका। ये सब जितना भी है सब का सब क्या है? फीमेल पार्ट है। ठीक है ना, एस्ट्रम किसकी गुहा है? तो ग्राफियन पुटिका का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या है? तो स्त्री में किस हार्मोन से प्रतिक्रिया के कारण द्वितीय लैंगिक लक्षण विकसित होता है? द्वितीय लैंगिक लक्षण स्त्री में किस हार्मोन के प्रतिक्रिया के कारण, ठीक है, द्वितीय लैंगिक लक्षण यानी कि जो किन्नर होता है ये विकसित होता है। रिलैक्सिन, प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन या फिर गोनेडोट्रोपिन, गोनेडोट्रोपिन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी यानी कि एस्ट्रोजन। एस्ट्रोजन के प्रतिक्रिया के कारण द्वितीय लैंगिक लक्षण विकसित होता है। स्त्री में एस्ट्रोजन हार्मोन के प्रतिक्रिया के कारण, ठीक है, द्वितीय लैंगिक लक्षण जो होता है वो विकसित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज के लिए लास्ट क्वेश्चन क्या है? तो अंडोत्सर्ग, ये तो फीमेल में होता है, वो कॉपर ल्यूटियम के विकास के लिए उत्तरदायी हार्मोन कौन सा है? कॉपर ल्यूटियम, कॉपर ल्यूटियम जो है के विकास के लिए उत्तरदायी हार्मोन, तो यहाँ पे कुछ हार्मोन्स दिया हुआ है, कौन कौन सा हार्मोन दिया हुआ है? तो F S H, L H C, T L T H या फिर आई सी एस एच। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए option number B L H C. अंडोत्सर्ग, अंडोत्सर्ग व कॉपर ल्यूटियम के विकास के लिए उत्तरदायी हार्मोन जो होता है वो एल एच सी होता है। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.